Subscribe now and press the bell icon. Never miss.
Hello everyone, स्वागत है आप सभी का mahendras के ऑफिशियल चैनल में। मैं हूं शुभम, आपका मैथ्स मेंटर, और यहाँ पर हम लोग जुड़ चुके हैं एक स्पेशल सेशन में जहां पर हम लोग प्रीलिम्स के साथ साथ मेंस की भी तैयारी करते हुए चल रहे हैं, जिस शो का नाम है mains magic. और आज हम लोग यहाँ पर पढ़ने वाले हैं इसका एपिसोड नंबर 15 यानी एपिसोड नंबर 15। Mains magic एक ऐसा शो जिसमें बात होती है सिर्फ और सिर्फ मेंस की। तो आज हम लोग यहाँ पर क्या डिस्कस करने वाले हैं, एक हम वर्ड प्रॉब्लम का शानदार क्वेश्चन यहाँ पर लेंगे और उसके बाद एक बहुत ही ज़्यादा अच्छे लेवल की हम लोग डीआई डिस्कस करेंगे। तो सबसे पहले तो हम लोग देख लेते हैं भाई, लास्ट सेशन में एक मैंने क्वेश्चन भी दिया था जिसका आंसर काफ़ी लोगों ने दिया भी है, जिसमें अभिषेक सिंह जी, आलव जी, अभय जी, सुरभि जी, निकिता जी, निहारिका जी और मोनोजीत जी, सारे लोगों ने सही आंसर दिया था। और आपका पहला क्वेश्चन स्क्रीन पर आपके सामने आ चुका है। जल्दी से इस क्वेश्चन को करके देखें और बताएं इस क्वेश्चन का आंसर क्या होगा। Your time start now. Question बहुत शानदार है और आपने देखे भी होंगे ऐसे क्वेश्चन जिसमें आ, एक क्वेश्चन आता भी है हमारा, ठीक है। जितने भी बच्चे हिंदी वाले स्क्रीनशॉट जरूर ले लेंगे क्वेश्चन का। एक क्वेश्चन आता है हमारा, अगर हम लोगों ने देखा हो कि एक मैन है, वो ट्रेन देखता है और देखता है कि बहुत देर तक कोहरा है, कोहरे के तक वो देख पाता है, तो उसी पे बेस्ड ये क्वेश्चन भी है, ठीक है। और ऐसा क्वेश्चन शायद मैंने कराया भी नहीं, तो मैंने सोचा कि इस क्वेश्चन को हम ले चलते हैं और एक कम से कम एक कॉन्सेप्ट समझ में आए कि कॉन्सेप्ट आखिर इस क्वेश्चन का क्या होना चाहिए। तो क्वेश्चन बड़ा सिंपल सा है और क्वेश्चन में कह रहा क्या रहा है, कह रहा है an old man is walking on a foggy road, ठीक है। एक बूढ़ा सा व्यक्ति है जो एक फॉगी रोड में, फॉगी मतलब फॉग मतलब क्या होता है, कोहरा, मतलब ठंड की बात हो रही है, ठंड में बना ये क्वेश्चन है कि ठंड में वो एक्स किलोमीटर पर आवर की स्पीड से जा रहा है और ड्यू टू लो विजिबिलिटी, मतलब उसकी आंखों की जो रोशनी है वो कम हो गई है, जिससे क्या होता है old man see only up to 600 metre, यानी वो 600 मीटर से आगे का देख ही नहीं पाता, ठीक है। ओल्ड मैन एक तो भाई कोहरा भी है, ऊपर से उसकी आंखों की रोशनी भी कम है, तो वो 600 मीटर से ज़्यादा का देख नहीं पाता। उसके बाद क्या कह रहा है, कह रहा है if a car overtakes the man from the behind, मतलब पीछे से एक कार आती है जो 15 किलोमीटर पर आवर की स्पीड से चल रही है, then the man can see the car for 216 second, मतलब 216 सेकेंड के लिए वो जो मैन है वो उस कार को देख पाता है, ठीक है। 216 सेकेंड के लिए उस कार को देख पाता है। तो बोला जा रहा है क्या कि find the speed of the man, यानी हमें मैन की स्पीड के बारे में बताना है कि मैन की स्पीड हमारी क्या होगी। तो जहाँ तक मैं आंसर देख पा रहा हूँ कमेंट बॉक्स में आंसर तो अभी तक किसी का भी नहीं आया है इस क्वेश्चन का। और इस क्वेश्चन के बाद बहुत शानदार डीआई आपके सामने आने वाली है। जितने भी बच्चे हमारे साथ जुड़े हुए हैं एक बारी सेशन को लाइक करके शेयर जरूर कर देंगे, है ना। और आज हमारी ईद भी है, तो सारे लोगों को सबसे पहले तो ईद की हार्दिक शुभकामनाएँ, ठीक है। और चलते हैं क्वेश्चन को कैसे करना है इस बारे में थोड़ा सा समझ लेते हैं। तो सबसे पहले यहाँ पर बोला गया है क्वेश्चन में एन ओल्ड मैन। अब देखो एक ओल्ड मैन है, क्वेश्चन को ना लिटरली फील करने की कोशिश करो। ये एक ओल्ड मैन है, ठीक है, ये मान लो इस साइड जा रहा है, इस साइड जा रहा है। अब इसके पीछे से एक कार आती है, एक कार आती है, ठीक है, एक कार आती है, ठीक, ज़्यादा अच्छी कार बन गई है क्या, चलो, एक कार आती है और पीछे से इसको क्रॉस करती है, और इस कार को जब क्रॉस कर जाती है तब ये इसको 216 सेकंड्स तक देखता रहता है। 216 सेकंड तक ये इसे देख पाता है। ऐसा क्वेश्चन में बोल रहा, मतलब पलट के तो नहीं देखा होगा, ठीक है, वो पलट के ना देखकर सीधा सीधा ही देखा उसने कि सीधा सीधा वो कितनी दूर तक उसे देख सकता है। अच्छा, दूसरी चीज आपकी एक नोटिस करने वाली जो है वो क्या है कि भाई अगर मैन भी इसी डायरेक्शन में जा रहा है और कार भी अगर इसी डायरेक्शन में जा रही है तो एक चीज हम बोल सकते हैं क्या कि दोनों की ही डायरेक्शन सेम है, है ना। ये जितने भी पॉइंट्स हैं ये सब दिमाग में रखते जाना, जितने भी पॉइंट्स हम बता रहे हैं ये सारे के सारे दिमाग में रखते जाना कि भाई दोनों की जो डिस्टेंस, जो दोनों की डायरेक्शन है, डायरेक्शन यानी दोनों दोनों की दिशा है वो हमारी क्या है, सेम, ठीक है ना। अच्छा, उसके बाद यहां पर बोला जाए तो भाई हमें तो पता है कि speed is equal to distance upon time होता है, और सेम जब हमारी होती है तब हमारा क्या होता है, स्पीड को हम माइनस कर देते हैं। ये सारे लोगों को पता है कि स्पीड को हम माइनस कर देते हैं। क्लियर हो रही है बात यहां तक? अच्छा, अब क्वेश्चन को करना कैसे है, आखिर आप क्वेश्चन को समझने की कोशिश करिए। आप ये देखिए, an old man is walking on a foggy road at a speed of x kilometre per hour, यानी जो हमारा ओल्ड मैन है उसकी speed x kilometre per hour है। ओल्ड मैन की स्पीड x किलोमीटर पर आवर है, x किलोमीटर प्रति घंटा इसकी स्पीड है। अच्छा, कह रहा है due to low visibility the old man see only up to 600 metre, यानी अगर हम डिस्टेंस की बात करते हैं कि कब तक वो उस कार को देख, भाई मैं ऐसे समझो, ऐसे मैं जा रहा हूं, पीछे से मेरे कार निकल जाए, मैं उसको ऐसे देखता रहूं, देखता रहूं, देखता रहूं, देखता रहूं, तो मैं उसे कितनी देर तक देख पाता हूं, तो वो कह रहा है 600 मीटर तक देख पाता हूं। 600 मीटर फील करके क्वेश्चन को करो और आसानी से यहां पे क्वेश्चन को आप कर पाओगे। 600 अपॉन अगर मैं इसको किसमें किलोमीटर में कन्वर्ट करूं तो हम इसे 0.6 किलोमीटर बोल सकते हैं।
हम इसे 0.6 किलोमीटर भी बोल सकते हैं। I hope ये चीज सबको समझ में आ रही होगी, है ना। अच्छा, उसके बाद अगर हम टाइम की बात करें कि ये जो 0.6 किलोमीटर वो देख रहा है, लगातार कार को देख रहा है, उसको देखने में कितना टाइम लग रहा है। भाई जब हमारी कार दिखना ही बंद हो जाएगी उतनी दूर तक तो उसने देखा होगा ना, तो वो क्या कह रहा है कि उसको 216 सेकंड तक वो कार दिखती है, 216 सेकंड तक वो कार दिखती है। यानी अगर हम टाइम की बात करें तो टाइम हमारा 216 सेकंड का है। लेकिन स्पीड पूछी गई हो, मैंने आपको जब ट्रेन पढ़ाई थी तो मैंने इस बात को बताया भी था कि जब भी हम स्पीड बताएंगे तो हम किलोमीटर पर आर पे बताते हैं ना, किलोमीटर प्रति घंटे पे बताते हैं। तो अगर हम यहाँ पे इसको घंटा बदलने की बात करें तो भाई सेकंड से घंटा बदलना है तो 3600 का मल्टीप्लाई करेंगे तो ये हमारा बन जाएगा 0.06, 0.06 आर यानी 0.06 घंटे ये हमारा बन जाएगा। एंड I hope यहां तक की बात सबको समझ में आ रही हो। अब छोटा सा तो फॉर्मूला है, कौन सा formula? Is equal to speed is equal to distance upon time. Formula हमारा क्या है? Speed is equal to distance upon time. अगर हम स्पीड की बात करते हैं तो स्पीड हमारी पहली कितनी है भाई? पहली स्पीड हमारी है, अब देखो यहां से सेम डायरेक्शन में स्पीड तो माइनस होगी, लेकिन किससे किसकी माइनस होगी ये जानना बहुत जरूरी है। भाई कार की स्पीड तेज है, मैंने तो आराम आराम से आराम आराम, वो, वो भी बूढ़ा पहने, क्या पता लकड़ी लेके ही चल रहा हूँ, है ना। तो हम बोल सकते हैं क्या कि यहां पर स्पीड कार की ज्यादा होगी, यानी 15 माइनस एक्स एक्स, भाई बोला ही गया है, मैंने अपने आप एक्स को याद नहीं किया, याद कराया गया है मुझे, है ना। अच्छा, उसके बाद डिस्टेंस की बात करें तो डिस्टेंस कितनी है 0.6 और टाइम कितना है 0.06 का। पॉइंट पॉइंट हमने कैंसिल किया, यहां से 0 बना, 6 से कैंसिल करेंगे तो बनेगा 10, है ना। तो यहां से हम बोल सकते हैं क्या कि 15 minus x is equal to 10 हो जाएगा और x is equal to 15 minus 10 यानी कितना हो जाएगा 5 किलोमीटर पर आवर, 5 किलोमीटर प्रति घंटा, यानी 5 किलोमीटर प्रति घंटा। ऑप्शन नंबर फोर्थ यहाँ पर बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। जितने भी बच्चों ने, कुछ बच्चों का देखा, कुछ बच्चे ऑप्शन नंबर 4 कर भी रहे हैं, सारे बच्चों का बिल्कुल सही आंसर है। तो I hope ये क्वेश्चन हमें समझ में आया होगा और इसी के साथ हम नेक्स्ट क्वेश्चन की शुरुआत करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन बहुत ही ज़्यादा शानदार क्वेश्चन है, बहुत ही ज़्यादा ज़बरदस्त क्वेश्चन है। अब क्वेश्चन को आपको पढ़ना है, समझना है और करने की कोशिश करना है। मैं भरपूर टाइम दूंगा, मैं आपको टाइम दे रहा हूँ 4 मिनट्स का, 3 टू 4 मिनट्स का मैं यहाँ पर टाइम दूंगा। आप सिर्फ इस क्वेश्चन को समझिए कि क्वेश्चन में दिया क्या है। बेसिकली मैं क्वेश्चन में बता दूं अगर, तो ये कॉलेज है, कॉलेज पी क्यू आर एस टी हैं, और यहाँ पर इंजीनियरिंग प्लस आर्ट वाले हैं, यहाँ पर फैशन प्लस आर्ट वाले हैं, और यहाँ पर सिर्फ आर्ट वाले हैं। कुछ मिसिंग भी है डीआई, मिसिंग डीआई बोल सकते हैं, वेरिएबल बेस्ड पे है, एक्स वाई, एक्स वाई और जेड तीन वेरिएबल हैं यहाँ पर। और सेकंड थिंग जो सबसे ज़्यादा अच्छी है वो क्या है कि कहीं भी हमें फिक्स वैल्यू नहीं दी गई, मतलब इस डीआई को सॉल्व करना बहुत, मतलब बहुत कॉम्प्लिकेटेड है। मैं तो कह रहा हूँ आप अभी सेशन को क्या करो, पॉज कर दो, आप पंद्रह मिनट ले लो, आप पंद्रह मिनट ले लो, पंद्रह मिनट बाद अपने आंसर्स देख लेना कि हमारे मैच कर रहे हैं कि नहीं कर रहे हैं। लेकिन इसको सॉल्व करके देखो। योर टाइम स्टार्ट नाउ। आराम से टाइम लो, आराम से करने की कोशिश करो, आराम से क्वेश्चन को करने की कोशिश करेंगे सारे लोग। जिसका भी हो जाए, वैसे तो हो या ही नहीं होगा, इतनी जल्दी तो नहीं हो सकता किसी का भी, ठीक है। सुपरमैन भी बन जाओगे तब भी नहीं हो पाएगा इतनी जल्दी क्वेश्चन आपका। इतनी जल्दी क्वेश्चन तो किसी का भी सॉल्व नहीं हुआ होगा, है ना। चलो मैं करा देता हूँ, ठीक है, क्यों ही टाइम ले, मैं कराते हुए चलता हूँ, बताता हूँ कैसे आप क्वेश्चन को कर सकते हो, ठीक है। तो ये बेसिकली हमें डेटा गिवन है, ठीक है। किसी कोई कर नहीं पाया होगा, I know, इस क्वेश्चन को अभी तक, अभी तक तो कोई नहीं कर पाया होगा, ठीक है। तो अच्छा, ये एक झलक भी दिख गई है कि हमें आगे क्वेश्चन में क्या-क्या करना है। तो सबसे पहले अगर हम बात करते हैं यहाँ पर, हमें यहाँ पर बेसिकली सबसे पहले मुझे जो समझ में आ रहा है उसमें हम एक्स, वाई और जेड की वैल्यू निकाल सकते हैं, है ना। अब एक्स वाई जेड की वैल्यू निकालने के लिए हमें पता है ये पूरा का सम हंड्रेड है, ये पूरे का सम हंड्रेड और इस पूरे का सम भी हंड्रेड के बराबर है। सबसे पहले यहां पर x, इसको अगर हम ऐड करें तो x प्लस टू वाई बनेगा, x plus two y plus, यहाँ पर अगर हम इसको ऐड करें तो 21 प्लस 16, 21 प्लस 16 की अगर हम बात करें तो ये बनेगा 37, 37 is equal to 100 है, यानी इक्वेशन नंबर 1 हमारी बन सकती है क्या, x plus y is equal to 63 and this is our equation number 1, and this is our equation number 1। I hope ये चीज यहाँ तक तो क्लियर हो रही होगी, ठीक है। अच्छा आगे की बात करते हैं भाई। आगे की अगर हम बात करें तो अगर हम इस वाले को ऐड करके देखते हैं तो आप देख रहे हो क्या, ये सिंगल y है, y plus z plus z कितना होता है 2z plus यहाँ पर 19 प्लस 17 दैट इज 36 is equal to हमारा 100 है, है ना। तो यहाँ पर हो जाएगा y plus two z is equal to 64, y plus two z is equal to 100 में 36 गया तो 100 में 36 जाता है तो 64 ही बचता है, ये आप लोगों को पता है। तो 100 माइनस, अ, 100 माइनस 36 is equal to 64 बन गया। आगे की कहानी देखते हैं भाई। अगर हम इसकी बात करें तो हमें दिख रहा है x plus z, x plus z plus, अच्छा इसको ऐड करें तो 22.5 प्लस 17.5 40 20 60 5 65 65 is equal to 100 है। तो हम बोल सकते हैं क्या कि यहाँ से x प्लस z की वैल्यू 35 के बराबर आ जाएगी, x प्लस z की वैल्यू 35 के बराबर आ जाएगी और ये बन जाएगी हमारी इक्वेशन नंबर थर्ड। हमारे पास तीन इक्वेशंस आ चुकी हैं, ठीक है, तीन इक्वेशंस हमारे पास अभी तक आ चुकी हैं। अब इन तीन इक्वेशन से हमें सॉल्व करना है और बताना है x, y और z की वैल्यू, है ना। तो x, y, z की वैल्यू निकालने के लिए कुछ बहुत ज्यादा परेशान होने की जरूरत नहीं है। आप ये देखो कि अगर मैं इस वाली इक्वेशन को इससे माइनस कर दूं, ठीक है, तो इस वाली को माइनस करूं तो क्या बनेगा, ये है x plus z is equal to 35, x plus z is equal to 35, और अगर मैं तीनों में माइनस लगा दूं तो x से x कैंसिल होगा, ठीक है, तो ये बन जाएगा two y minus z is equal to, अगर हम 63 में 35 को माइनस करें, है ना, 63 में अगर हम 35 को माइनस करें तो 25 और 3 28, 28 हमारा बन जाएगा। ये हमारा कितना बन जाएगा, 28 हमारा बन जाएगा। तो I hope यहाँ तक ये चीज क्लियर हो रही होगी, ठीक है। अभी तो इस क्वेश्चन में बहुत कुछ करना है मेरे लाल, क्यों परेशान हो। अब मैं अगर इसको यहाँ पे रख दूं, ठीक है, इसको अगर मैं यहाँ पे रख दूं तो ये बन जाएगा two y minus z is equal to 28 था, तो मैं क्या करता हूं, मैं डबल मल्टीप्लाई, इसमें दो का मल्टीप्लाई कर दूं अगर मैं, ठीक है, अगर मैं इसमें दो का मल्टीप्लाई कर दूं तो ये बन जाएगा फोर वाई माइनस का two z is equal to अट्ठाईस दूना छप्पन। और अगर हम इसको सॉल्व करें तो two z two z cancel, यहाँ से five y is equal to बनेगा कितना भाई, छः चार दस, दस से बन जाएगा जीरो और छः छः बारह यानी एक सौ बीस बन जाएगा। और अगर हम यहाँ से y की वैल्यू फाइंड आउट करें तो y की वैल्यू हमारी बन जाएगी 24। Y की वैल्यू हमारी यहाँ पर बन जाएगी 24। एंड आई होप यहाँ तक की सिस्टम सबको क्लियर होगा, सबको समझ में आ रहा होगा कि y की वैल्यू 24 कैसे आई है। और अगर y की वैल्यू मेरे बच्चे 24 आ गई है तो फिर इसको तो क्वेश्चन को आगे भी कंटिन्यू कर सकते हैं। कैसे? आप देख रहे हो x plus two y, x plus two y, x plus two y की वैल्यू 63 है, x प्लस टू वाई की वैल्यू 63 है जिसमें y की वैल्यू 24 है, तो x प्लस ट्वेंटी फोर टू ज़ा फोर्टी एट बराबर 63, तो x की वैल्यू हम बोल सकते हैं कितनी आ जाएगी 15। X की वैल्यू हम बोल सकते हैं कि x की वैल्यू हमारी कितनी आ जाएगी भाई, x की वैल्यू आ जाएगी हमारी 15। आई होप ये क्लियर हो रहा होगा, है ना। और x की वैल्यू अगर हमारी 15 आ जाती है तो हम यहां पर रख सकते हैं 15 plus z is equal to thirty five, तो हमारी जो z की वैल्यू आ जाएगी वो आ जाएगी 20। जो z की वैल्यू है वो आ जाएगी हमारी कितनी, 20। तो आई होप यहां तक का तो सिस्टम सबको क्लियर हो गया होगा। यहां तक अगर सबको क्लियर है तो जल्दी से कमेंट बॉक्स में एक बार लिख देंगे यस सर क्लियर है, ठीक है। तो 15, 24 और 20 तीन वैल्यूज हमें देखने को मिली हैं, किसकी, एक्स वाई, एक्स की, वाई की और जेड की। आई होप यहां तक का सिस्टम क्लियर होगा। आप स्क्रीनशॉट लेना चाहो तो आप जल्दी से इसका स्क्रीनशॉट ले लो, जिससे हम इसके आगे के क्वेश्चन को आपको बता पाएं कि इसके आगे क्वेश्चन को कैसे सॉल्व करना है। तो इसका स्क्रीनशॉट अगर आप लेना चाहो तो ले सकते हो। आई होप ले ही लिया होगा। अब मैं पूरा फिर से इरेज कर देता हूँ, ठीक है। मैं एक बार वैल्यूज याद कर लूँ, 15, 24 और 20 है। अच्छा, तो x की वैल्यू हमारी 15 है, y की वैल्यू हमारी 24 है और z की वैल्यू हमारी 20 है। Y की वैल्यू 24 है, ठीक है, z की वैल्यू 20 है, x की वैल्यू हमारी 15 है, ठीक है, और z की वैल्यू हमारी 20 है। ऐसा हमारा, हमारे पास मतलब x, y और z की वैल्यू तो अभी आ चुकी हैं, अभी तक हमारे पास इतना काम हो चुका है, ठीक। अब देखो तीनों में ऐसा नहीं बोला गया कि तीनों के जो लोग हैं वो आपस में बराबर हैं, ऐसा कुछ नहीं बोला गया। यानी अगर मैं यहाँ के टोटल लोग मान लूँ कि ये हमारे हंड्रेड ए हैं, ये हमारे हंड्रेड बी हैं और ये लोग जो हैं ये हमारे हंड्रेड सी हैं, ठीक है। अगर ये हंड्रेड ए हैं, ये हंड्रेड बी हैं, ये हंड्रेड सी हैं, तो हम ऐसा बोल सकते हैं ये आएंगे सिक्सटीन ए, ये आएंगे ट्वेंटी वन ए, ऐसा बोल सकते हैं आसानी से।
और अब हम अपने क्वेश्चन की तरफ अगर मूव करते हैं तो क्वेश्चन में इक्वेशंस तो देखो बनेंगे, क्वेश्चन नॉर्मल नहीं है, ठीक है, कमजोर दिल वाले तो वैसे भी ना देखें, है ना। हाँ, तो कह रहा है total number of student in college P is कितना है भाई, 1400 लोग हैं कॉलेज पी में, ठीक है, कॉलेज पी में 1400 लोग हैं। तो आप ये देखो पी में कितने होंगे, हंड्रेड ए का 15%, देखो कितना होगा, 15 है, 15 है, ठीक है। लेकिन एक चीज को यहां से समझना, और वो चीज क्या है उस चीज को समझने की कोशिश करो कि ये जो हमारे हैं ये इंजीनियरिंग और आर्ट वाले हैं, ठीक है, और ये हमारे सिर्फ आर्ट वाले हैं। तो अगर हमें इंजीनियरिंग वाले चाहिए हैं तो हमें इंजीनियरिंग में से आर्ट वालों को माइनस करना पड़ेगा। बात समझ में आ रही मैं क्या कह रहा हूँ? मैं बोल रहा हूँ इंजीनियरिंग प्लस आर्ट वाले मान लो 50 लोग हैं, जिसमें आर्ट वाले 20 है, तो इंजीनियरिंग वाले कितने बचेंगे, 30, माइनस तो करना ही पड़ेगा। यानी अगर मैं तीनों ऐसे बनाना चाहता हूँ, engineering plus, आ, fashion plus art वाले बनाना चाहता हूँ, तो ये इंजीनियरिंग प्लस आर्ट वाले कितने हैं, 15 है, और अगर मैं इसमें से माइनस कर दूँ कितना, आर्ट वालों को, आर्ट वाले कितने हैं, 17.5 सी, 17.5 सी, इसको माइनस कर दूं, प्लस फैशन प्लस आर्ट वाले कितने हैं, 17 बी, इनको हम 17 बी बोल सकते हैं, ठीक है, 17 बी बोल सकते हैं, ठीक। और उसके बाद अगर हम यहां से फैशन प्लस आर्ट वालों में से, फैशन प्लस आर्ट में से अगर हम आर्ट को माइनस कर दें तो बचेगा 17.5 सी, और उसके बाद प्लस पे आ जाएगा 17.5 सी, बराबर कितना है भाई, बराबर है ये कितना, 1400 के। तो यहां से हम बोल सकते हैं कि 17.5 17.5 आपस में हो जाएगा कैंसिल, क्योंकि ये प्लस माइनस में है, है ना। तो बहुत आसानी से हम लोग एक चीज लिख सकते हैं, पता है क्या, हम लिख सकते हैं fifteen A, fifteen A, uh, plus seventeen B minus का 17.5 सी इज इक्वल टू 1400, और ये बन जाएगी हमारी इक्वेशन नंबर 1, और ये बन जाएगी हमारी finally equation number 1। Equation number first अभी तक हमें देखने को मिल रही है। इक्वेशन नंबर 1 हमारी क्या है, fifteen A plus seventeen B minus का 17.5 is equal to 1400। This is our equation number 1। Clear हो रही बात भाई यहां तक? ठीक है, मजा आ रहा है क्वेश्चन में? अगर अच्छा लग रहा है सेशन, देखो बहुत मेहनत लगती है, अगर सेशन अच्छा लग रहा है तो लाइक जरूर करेंगे सारे लोग, है ना। अच्छा, उसके बाद क्या कह रहा है, कह रहा है the number of art student in college Q, college Q के जो आर्ट स्टूडेंट हैं वो इस 50 less than the college P, मतलब कॉलेज पी के स्टूडेंट से वो 50 कम है। अब आप ये देखो मेरे बच्चे कि जो क्यू के स्टूडेंट है वो पी से कम है, तो क्यू वाले कितने हैं, 17.5, क्यू वाले कितने हैं? 17.5 सी और सॉरी पी वाले कितने हैं? 17.5 सी क्यू वाले कितने हैं? 15 सी तो इनका जो डिफरेंस है वो बराबर है 50 के। तो यहाँ से हम बोल सकते हैं 2.5 सी इज इक्वल टू पचास हो गया। तो पॉइंट हटा सकते हैं, ज़ीरो बढ़ा सकते हैं, 25 से इसको कैंसिल करेंगे तो सी की वैल्यू तो आ गई 20। सी की वैल्यू निकल के आ गई कितनी? 20। अब सी की वैल्यू अगर 20 निकल के आ गई तो आधे से ज्यादा काम तो यहाँ पे हो ही गया। अब एक तरह से आधे से ज्यादा काम हम यहाँ पे निपटा सकते हैं, लेकिन अभी सी की वैल्यू आई है, अभी मुझे ए और बी की वैल्यू अभी फाइंड आउट करनी है। ठीक है, पिक्चर अभी बाकी है मेरे दोस्त, बची है पिक्चर, है ना। चलो आगे की बात करते हैं। आगे क्या कह रहा है, कह रहा है total number of fashion student, मतलब जो फैशन के टोटल नंबर ऑफ स्टूडेंट, अब फैशन के टोटल नंबर ऑफ स्टूडेंट कौन होंगे? देखो फैशन वाले कितने होंगे, हंड्रेड बी, ये हमारे फैशन प्लस आर्ट वाले, और इसमें से हंड्रेड सी को माइनस कर दो, ठीक है। तो कह रहा है इस आ, कितना जो हमारे फैशन वाले स्टूडेंट हैं वो 25% percent less than the total number of engineering student, engineers से ये कम है, तो इंजीनियर्स हमारे कितने, हंड्रेड है minus hundred C, hundred A minus hundred C, ठीक है, और इज इक्वल टू कितना है, थ्री बाय फोर, क्योंकि ऊपर वाले हमारे क्या है, कम है, ऊपर वाले हमारे क्या है, कम है। तो अब देखो हंड्रेड हंड्रेड तो सारे ही कैंसिल हो रहे हैं अगर आप देखो ढंग से, है ना, हंड्रेड हंड्रेड तो सारे ही कैंसिल हो रहे हैं, यानी यहाँ से बनेगा B minus C upon A minus C is equal to three by four. मेरा मन नहीं कर रहा अभी इस इक्वेशन को छेड़ने का, क्योंकि आगे और भी डेटा गिवन है, हो सकता है उस डेटा से हम कुछ तो निकाल पाए, है ना, कुछ शायद निकाल पाए उस डेटा से, इसलिए मुझे अभी छेड़ने का मन नहीं कर रहा। मैं इसे एक प्यारा सा इक्वेशन का नाम दे देता हूं, इक्वेशन नंबर टू दे देता हूं, इक्वेशन टू मैंने नाम दे दिया इक्वेशन टू का। क्लियर हो रही है यहां तक बात? ठीक है, अच्छा आगे बढ़ते हैं। आगे क्वेश्चन में बोला है total number of engineering student in college P is 550। जो हमारे इंजीनियरिंग पी वाले स्टूडेंट है, अब पी वाले स्टूडेंट कितने होंगे, 15 है, 15 ए माइनस, क्योंकि इसमें तो इंजीनियरिंग प्लस आर्ट वाले हैं, इसमें से माइनस किए कितने, 17.5 C, 17.5 C is equal to ये इक्वल है किसके भाई, 550 के, 550 के, 550 के हमने इसको इक्वल कर दिया और ये हमारी इक्वेशन नंबर बन गई थ्री, ये हमारी बन गई इक्वेशन नंबर थ्री। और अगर आप बहुत अच्छे से देखो तो आप देख रहे हो ये दिख रहा है, ये लिखा है 15 ए माइनस सेवनटीन पॉइंट फाइव सी लिखा, वो लिखा है 550 के बराबर। तो यहां से 550 plus 17 B is equal to बना 1400, तो यहां से बन जाएगा 17 B is equal to 850, Seventeen b is equal to eight fifty, तो b is equal to seventeen five eighty five और ये बन गया पचास, ये बन गया हमारा पचास, यानी b की वैल्यू भी निकल के आ चुकी है और b की वैल्यू हमारी फिफ्टी है। क्वेश्चन को ना देख के कभी घबराया नहीं जाता, तुम सॉल्व करना शुरू करो, बनने लगेगा। ऐसे क्वेश्चन को देखते ही घबरा जाओगे तो, तो काम हो चुका है ना। उसके बाद अगर हम देखें तो ये वाली इक्वेशन को अगर हम उठाते हैं तो b की वैल्यू हम रखते हैं पचास, माइनस सी की वैल्यू हमें नहीं पता है ना, अपॉन, अच्छा c की वैल्यू पता है, कैसे नहीं पता, c की वैल्यू ट्वेंटी है भाई, c की वैल्यू कितनी है, ट्वेंटी है, ठीक है। और यहाँ पे थ्री बाय फोर तो है ही हमारा। अच्छा यहाँ पर a माइनस सी की बात करें तो a की बात करें तो a की वैल्यू हमें अभी नहीं पता, लेकिन c की बात करें तो c की वैल्यू ट्वेंटी है। अब ये बनेगा थर्टी, तो इसकी वैल्यू बनेगी टेन, टेन फोर ज़ा फोर्टी, तो a की वैल्यू हमारी आ जाएगी सिक्सटी, a की वैल्यू आ जाएगी हमारी सिक्सटी। आई होप यहाँ तक का सिस्टम सबको क्लियर हो गया होगा कि ये तीनों वैल्यूज हमारी निकल के आ गई। ए की वैल्यू हमारी सिक्सटी है, बी की वैल्यू फिफ्टी है और सी की वैल्यू हमारी ट्वेंटी है, है ना। अब जब ये वैल्यूज निकल के आ गई तो हम ऐसे बोल सकते हैं, क्या इसको बोल सकते हैं हम कि भाई यहां पर ये हो जाएंगे हंड्रेड ए यानी छह हजार, छह इंटू हंड्रेड, ठीक है। बी की बात करें पचास है तो ये हो जाएंगे पांच हजार, और सी की बात करें तो सी वाले हमारे कितने हैं भाई, सी वाले हैं हमारे बीस, तो ये हो जाएंगे टू थाउजेंड, है ना। अच्छा ये कितने हैं भाई, एक वन ए की वैल्यू सिक्सटी है तो फिफ्टीन सिक्स नाइन हंड्रेड हो गए, ये कितना हो गया फिफ्टीन नाइन सिक्सटी हो गया। उसके बाद अगर हम आगे की बात करें तो आगे वाले कितने हो जाएंगे ट्वेंटी वन सिक्सा, ट्वेंटी वन सिक्सा की अगर हम बात करें तो कितना हो जाएगा वन टू सिक्स जीरो। इसके बाद चौबीस इंटू छह, चौबीस इंटू छह कितना हो जाएगा एक सौ बीस यानी बारह सौ हो गए, ठीक है। उसके बाद यहां पर भी ये कितने हो गए ट्वेल्व हंड्रेड हो गए। उसके बाद अगर हम यहां पर देखें तो हम देख रहे हैं कि भाई बी की वैल्यू फिफ्टी आएगी तो सेवनटीन फाइव से कितना हो गया एट्टी फाइव यानी आठ सौ पचास, बीस पंचे सौ यानी वन थाउजेंड हो गया, नाइनटीन फाइव ज़ा नाइन फिफ्टी हो गया, ट्वेंटी फाइव ज़ा कितना हो जाएगा हंड्रेड यानी थाउजेंड हो गया, और यहां पर हो गया बारह सौ। अब यहां से समझना सिर्फ इतना ही है, क्या समझना है, अच्छा इसकी भी मैं वैल्यू लगे हाथ निकाल ही देता हूं। ये बन जाएगा थ्री फिफ्टी, ये बन जाएगा तीन सौ, ये बन जाएगा साढ़े चार सौ। कैसे बन रहा है भाई, सी की वैल्यू कितनी है ट्वेंटी है, वैल्यू रख दो सब में। पच्चीस की वैल्यू क्या बन जाएगी पांच सौ, और जेड की वैल्यू यहां पर बीस की वैल्यू बन जाएगी चार सौ। अब यहां से ना हम नए नए कॉलम्स भी बना सकते हैं। जैसे मैं यहां पर इंजीनियरिंग की बात करूं, यहां पर मैं इंजीनियरिंग की बात करूं तो आप देख रहे हो इंजीनियरिंग प्लस आर्ट वाले मेरे नाइन हंड्रेड है, और नाइन हंड्रेड में अगर थ्री फिफ्टी हमारा आर्ट वाला चला जाएगा तो आप खुद सोचो कितने बचेंगे फाइव फिफ्टी।
है ना। तो ऐसे ही हम सारे माइनस करके यहाँ पे निकाल सकते हैं। और यहाँ पर अगर हम देखें तो यहाँ पर हम फैशन वाले निकाल सकते हैं। कैसे फैशन वाले की टोटल 850 है, जिसमें 350 गए तो 500 यहाँ बचा, 1000 में 300 गया तो 700 यहाँ बचा। मतलब सारी की सारी वैल्यूज हम यहाँ से एज इट इज निकाल सकते हैं। और जैसे ही ये वैल्यूज हमारी सारी की सारी निकल जाएगी, और मैंने ये जैसे टेबल बना भी रखी है आप लोगों के लिए, आप देख सकते हो यहाँ पर इंजीनियरिंग प्लस आर्ट दे रखा, फैशन प्लस आर्ट है, आर्ट है, फिर इंजीनियर अलग है, फैशन अलग है और टोटल स्टूडेंट अलग है। और अब तो कुछ भी क्वेश्चन में पूछ लेगा तो हम बता सकते हैं। जैसे आप पहला क्वेश्चन देख रहे हो, कह रहा है what is the total number of student in all five colleges. तो ऑल फाइव कॉलेजेस में कितने हैं, 9000, 9000 आंसर हो गया। मतलब एक बार आपने क्वेश्चन को पूरा सॉल्व कर लिया, फिर क्वेश्चन में क्या ही है, क्वेश्चन में कुछ भी नहीं है, आप बहुत आसानी से क्वेश्चन को सॉल्व कर सकते हो। जैसे नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे बीच क्या लिखा, what is the difference between average number of student in engineer and fashion courses combining all the five schools, five colleges. ठीक है, किसका पूछा भाई, इंजीनियर और फैशन का पूछा है। तो इंजीनियर वाले हमारे 4000, फैशन वाले 3000, है ना, तो इनका डिफरेंस आएगा 1000। और एवरेज के लिए 5 कॉलेज है, 5 से डिवाइड मार दो, 200 is our correct answer, option number 1। तो आई होप समझ में आया होगा सारा का सारा। ठीक है, इस क्वेश्चन को आप होमवर्क में ले लो, ये क्वेश्चन आपका होमवर्क क्वेश्चन है, ये आपका होमवर्क क्वेश्चन है जिसका आंसर आप लोगों को कमेंट बॉक्स में करना है। और साथ में सेशन अच्छा लगा है तो लाइक जरूर करें, चैनल में नए हो सब्सक्राइब जरूर करें, और ऐसे ही आप लोग अगर सेशन अच्छा लग रहा है तो उसको कमेंट में जरूर बताएँ सेशन हमें कैसा लगा। ऐसे ही और वीडियोस के लिए जुड़िए mahendras के ऑफिशियल चैनल से। थैंक यू, जय हिंद।
Subscribe now and press the bell icon. Never miss an update.